दोस्तों, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त के नियुक्ति के नए कानून को लेकर कोर्ट रूम में जमकर हंगामा देखने को मिला। दरअसल इन नियुक्ति को लेकर केंद्र सरकार ने कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर हलफनामा दाखिल किया था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को आदेश दिया था कि आप जो नियुक्ति कर रहे हैं उसको लेकर अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर हलफनामा डालिए। और हलफनामा दाखिल करते हुए केंद्र सरकार ने अपनी ओर से सफाई पेश की और कहा, जी हाँ, और केंद्र सरकार ने कहा कि ये दलील गलत है कि किसी संवैधानिक संस्था की स्वतंत्रता तभी होगी जब सिलेक्शन पैनल में कोई जुडिशियल मेंबर जुड़े होंगे। इलेक्शन कमीशन एक स्वतंत्र संस्थान है। इस याचिका का मकसद सिर्फ राजनीतिक विवाद को खड़ा करना है। सुप्रीम कोर्ट नए कानून को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई कर रहा है। फिलहाल तो दोस्तों, ये याचिका कांग्रेस कार्यकर्ता जया ठाकुर ने दाखिल की थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। पीठ ने इस याचिका पर 12 जनवरी को सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा था, जिसके जवाब में केंद्र सरकार ने कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक कारणों की वजह से इस तरीके की तमाम चीजों को जो है हवा देने की कोशिश की जा रही है। किसी भी संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोगों को केंद्र सरकार अपने पसंदीदा लोगों को नियुक्ति नहीं करता है। ये सारी बातें हलफनामा के जरिए केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर दाखिल किया। दरअसल दोस्तों, आपको याद होगा 2 मार्च 2023 को मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया था और इस बेंच के हिस्सा सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ भी थे। कोर्ट ने आदेश दिया था कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति एक पैनल करेगा जिसमें प्रधानमंत्री होंगे, Lok Sabha में नेता प्रतिपक्ष होंगे और सीजीआई जो है वो शामिल होंगे। इससे पहले सिर्फ केंद्र सरकार इनका चयन करती थी। पांच सदस्य वाली बेंच ने कहा कि ये कमेटी नामों की सिफारिश राष्ट्रपति को करेगी। इसके बाद राष्ट्रपति मुहर लगाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में साफ कहा था कि ये प्रोसेस तब तक लागू रहेगा जब तक संसद चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर कोई कानून नहीं बना लेती है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ केंद्र सरकार पिछले साल मानसून सत्र में मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति सेवा शर्तों और अवधि से जुड़ा बिल 2023 लेकर संसद भवन में आ गई। अब इस बिल के तहत चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति जो है वो सिर्फ तीन सदस्यों के पैनल के जरिए ही रहेगा, जैसा कि इस बार हुआ। इसमें प्रधानमंत्री होंगे, Lok Sabha में विपक्ष का कोई एक नेता होगा और एक कैबिनेट मंत्री शामिल होंगे जो कि केंद्र सरकार का ही कोई बड़ा मंत्री होगा। पैनल से सीजीआई को बाहर रखा जाएगा, जो कि रख दिया गया है। सीजीआई पैनल से बाहर है। दिसंबर में शीतकालीन सत्र के दौरान ये बिल दोनों सदनों में केंद्र सरकार की तरफ से पास कर, पास करा लिया गया, जिसका विपक्षी दलों ने जबरदस्त तरीके से विरोध किया, हंगामा किया और कहा कि ये सीधे सीधे लोकतंत्र की हत्या जैसा विधेयक लाया गया है। विपक्षी दलों का कहना था कि सरकार सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ के आदेश के खिलाफ बिल लाकर उसे कमजोर कर रही है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने मार्च 2023 में एक आदेश में कहा था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की नियुक्ति प्रधानमंत्री, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और विपक्ष के नेता की सलाह पर राष्ट्रपति करेंगे। लेकिन अब ऐसा तो कोई कानून रहा नहीं, जिसको लेकर अब जो सुप्रीम कोर्ट में जो ये नियुक्ति जो अभी हाल फिलहाल में जो सरकार द्वारा और नेता प्रतिपक्ष के द्वारा जो नियुक्ति हुई, इसको लेकर कांग्रेस की एक कार्यकर्ता है वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हुए ये पूरा जो याचिका है वो दाखिल किया और कहा गया कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति जो है वो रोक लगा दिया जाए। वो सीधे सीधे तौर पर अगर देखा जाए तो वो गैर संवैधानिक तौर पर है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सत्ताधारी दलों का ही दबदबा है। और जो नेता प्रतिपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी जो गए थे, उन्होंने भी ऐसा ही कुछ कहा कि उनको तो लिस्ट एंड टाइम पर दिया गया, जबकि उन्होंने लिस्ट मांगा था कि जो सिलेक्शन किया हुआ लोग है उनकी जो नियुक्ति होने वाली है उन खास खास लोगों का नाम दीजिए, तो उन्हें पकड़ा दिया गया था बहुत सारे लोगों का नाम, जो कि उनके मतलब कुछ समय पहले जब वो इस पैनल का हिस्सा बनने पहुंच रहे थे तभी उनको मेल करके भेजा गया और इतने कम टाइम में वो ये सब कुछ नहीं पढ़ पाए। और वैसे भी विपक्ष यही कह रहा है दोस्तों कि विपक्ष का कोई नेता हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फैसला प्रधानमंत्री और उनके लिए गए हुए ही मंत्री का ही होगा, जो कि अब नियुक्ति कर दिया गया है। इसको लेकर कोर्ट रूम में बहस चली और बहस में दलील दिया गया। दलील देकर सीधे तौर पर केंद्र सरकार ने कहा कि उनका इस पूरे मामले में कोई भी किसी भी तरीके का जो है दबाव नहीं है चुनाव नियुक्त चुनाव आयोग की नियुक्ति पर, वो तो सिर्फ एक संवैधानिक प्रक्रिया थी जिसको हमने पूरा कर लिया। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।